हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर पर कॉल के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की पर्सनैलिटी को। अगर हम इनकी फिंगर्स की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक है और काफ़ी अच्छी लंबाई में यहाँ पे नज़र आ रही हैं। फिंगर्स के बीच में यहाँ पर आपको कुछ गैप नज़र आएंगे, कुछ इस तरह के गैप्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति थोड़े खर्चीले स्वभाव के भी होते हैं, अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव यहाँ पर इनकी फिंगर्स की फॉर्मेशन इंडिकेट कर रही है। फिंगर्स आपको यहाँ पर थिक नजर आएंगी। फिंगर्स का थिक होना दर्शाता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर हम लंबाई की बात करें तो काफ़ी अच्छी लेंथ में इनकी तर्जनी उंगली यहाँ पे नजर आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी नॉलेजेबल होगा। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, दूसरों को सही गाइड करने वाली, सही रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर यहाँ पर नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी फॉर्मेशन में होना, अच्छी थिकनेस में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी आपको ऐसे नेटिव की देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देख सकते हैं इनकी जो सूर्य फिंगर है यहाँ पर काफ़ी अच्छी लंबाई में है।
सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना यहाँ पर इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति की आर्टिस्टिक क्वालिटीज काफ़ी बेहतर रहती हैं। अपनी किसी ना किसी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटी की वजह से, अपनी क्रिएटिविटी की वजह से ऐसे व्यक्ति समाज में एक अच्छी पहचान बना पाने में कामयाब रहते हैं। ऐसे नेटिव जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में होती है, एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल क्रिएट कर पाने में भी जीवन में कामयाब रहते हैं। इनकी मरकरी फिंगर को देखा जाए तो आप देख सकते हैं हल्की सी लो सेट होती है मरकरी फिंगर। अगर फिंगर्स के नीचे हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की आपको एक रेखा बनती हुई नजर आएगी। इस फिंगर का आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी शाई और हेजिटेशन भरी रह सकती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और बृहस्पति, तीनों की तीनों फिंगर्स काफी हाई सेट हैं, जबकि मरकरी फिंगर हल्की सी लो सेट है, लेकिन इसके बावजूद यह फिंगर आपको अच्छी लंबाई में नजर आएगी। इस तरह की लंबी मरकरी फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की क्रिएटिविटी और नेटिव की जो नेटिव का कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस एक्यूमेन, ये सभी चीज़ें काफ़ी बेहतर हो जाती हैं मरकरी फिंगर के स्ट्रांग होने से, मरकरी फिंगर के अच्छी लेंथ में होने से। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में अपने स्ट्रांग कम्युनिकेशन स्किल्स का यूज़ करते हुए काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस पाने में ज़रूर कामयाब हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है आपको काफ़ी उभरा हुआ नजर आएगा, और गुरु पर्वत अगर इस तरह से उठा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी अच्छा ज्ञान अपने जीवन में अर्जित करते हैं। ऐसे व्यक्ति आध्यात्मिक नेचर के होते हैं। खासतौर पर ऐसे व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद समाज में एक विशिष्ट पहचान बना पाने में कामयाब रहते हैं। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी ऐसी संस्था के साथ जुड़ सकते हैं जो समाज सेवा करती हो, सोशल वर्क का काम करती हो। मिडिल एज के बाद किसी ऐसी संस्था के साथ जुड़कर एक समाज सेवा जैसे काम करने की जो नेचर है ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको मिलेगी। ओवरऑल बृहस्पति इनका काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है, जबकि इनका शनि का जो माउंट है यहाँ पर आपको हल्का सा दबता हुआ यह एरिया नजर आएगा। शनि माउंट अगर किसी का दब रहा हो तो करियर की शुरुआत में संघर्ष का सामना भी नेटिव को करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में थोड़े उतार चढ़ाव रहते हैं, जिनका शनि पर्वत दब रहा हो, मेहनत अधिक करनी पड़ती है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ सकता है। यहाँ पर आप देख पाएंगे इनके हाथ में यह जो फेट लाइन है आपको कुछ इस तरह की छोटी-छोटी फ्रेगमेंट्स में ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आएगी।
इस तरह की फ्रेगमेंट्स में भाग्य रेखा का बनना इंडिकेट करता है कि जीवन में कुछ उतार चढ़ाव रहेंगे और जब भी किसी व्यक्ति के हाथ में जो भाग्य रेखा है इस एरिया से यानी माइंड लाइन के ऊपर से स्ट्रांग होती हुई नजर आए तो ऐसे व्यक्ति थर्टीज की एज के बाद बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब रहते हैं। और जब भी शनि रेखा आपको इस एरिया में भी नजर आए, शनि पर्वत के ऊपर भी नजर आए, तो यह नेटिव की एक कंफर्टेबल ओल्ड एज को इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति ओल्ड एज में पहुंचकर जीवन में हर तरह के सुख पाते हैं। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो सूर्य पर्वत का एरिया है बिल्कुल फ्लैट है और सूर्य पर्वत का इस तरह की फॉर्मेशन में होना जीवन में से यश को कम करता है। ऐसा व्यक्ति जिनका सूर्य पर्वत दबा हुआ हो या बिल्कुल फ्लैट हो, दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता। लेकिन यहाँ पर एक ट्रायंगल का बनना नेटिव को गवर्नमेंट की तरफ से लाभ दिलवाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से एक ट्रायंगल की फॉर्मेशन इनके सूर्य पर्वत के ऊपर हो रही है। ऐसा ट्रायंगल अगर सूर्य पर्वत पर बन जाए तो नेटिव को गवर्नमेंट की तरफ से लाभ मिलते हैं। ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में आगे चलकर गवर्नमेंट सर्विस में भी जा सकता है और कई बार ऐसे व्यक्ति पॉलिटिक्स में जाते हुए भी देखे जा सकते हैं जिनके हाथ में इस तरह से त्रिकोण का चिन्ह बनता हो। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो आप देख पाएंगे मरकरी माउंट यहाँ पर काफी उभरा हुआ है। मरकरी माउंट का इस तरह से उठा हुआ होना नेटिव को स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स देता है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रॉन्ग होता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में जो भी हासिल करते हैं वो अपने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से ही करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से काफी अच्छे कर्व में नजर आ रही है। इस तरह की हार्ट लाइन का होना नेटिव की केयरिंग और इमोशनल नेचर को दर्शाता है। यहाँ पर आपको कुछ बारीक रेखाओं से एक हल्का गर्डल ऑफ वीनस बनता हुआ भी नजर आएगा। कुछ इस तरह की रेखाओं से आपको एक अर्ध चंद्रमा जैसी आकृति यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी। आपको बताना चाहूंगा गर्डल ऑफ वीनस कंप्लीट कैसे बनता है। यहां से एक रेखा शुरू हो, इस तरह से एक आधा चांद जैसे क्रेसेंट की शेप होती है, अर्ध चंद्रमा की शेप होती है, ऐसी शेप बन जाए तो इसे हम गर्डल ऑफ वीनस यानी शुक्र वलय कहते हैं। शुक्र वलय हाथ में बन जाए तो ऐसे व्यक्ति बहुत बड़े आर्टिस्ट बन सकते हैं और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की तरफ भी ऐसे व्यक्ति का झुकाव रहता है। लेकिन यहाँ पर यह कंप्लीट नहीं बन रहा, कुछ इस तरह से ब्रोकन शेप में है, जिसकी वजह से नेटिव को थोड़ी मूड स्विंग की दिक्कत होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ऐसे व्यक्ति थोड़े मूडी स्वभाव के भी आपको देखने को मिलेंगे। और हार्ट लाइन की बात की जाए तो आप देख सकते हैं हार्ट लाइन पर आपको इस तरह की छोटी छोटी डाउनवर्ड ब्रांचेस नजर आएंगी और इस तरह से हल्की ओवरलैपिंग भी यहाँ पर होती हुई। जब भी हार्ट लाइन की शेप कुछ इस तरह से बनती हो तो यह नेटिव को लेटर एज में चलकर कुछ हेल्थ इश्यूज दे सकती है। ऐसे व्यक्ति को ब्लड प्रेशर, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल जैसी संभावनाएं मिडिल एज के बाद, 50 की एज के बाद होने की संभावनाएं अधिक रहती हैं। अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें तो आप देख पाएंगे इनकी मस्तिष्क रेखा और जो इनकी जीवन रेखा है दोनों के बीच में आपको एक गैप बनता हुआ नजर आएगा। आपको दिखाना चाहूंगा, यह जो है इनकी जीवन रेखा चल रही है और इवन यह भी जीवन रेखा को असिस्ट करती हुई एक रेखा आपको जल्दी नजर आएगी और यहां से रेखा सीधी चलती है। बीच में एक इस तरह का गैप बनना नेटिव की इंडिपेंडेंट और जिद्दी नेचर को भी दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति थोड़े जिद्दी स्वभाव के होते हैं जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही छोड़ते हैं। माइंड लाइन यहाँ पर काफ़ी अच्छी लेंथ में है, लेकिन थोड़े वेवी पैटर्न में यहाँ पर कुछ इस तरह से नजर आ रही है। इस तरह की मस्तिष्क रेखा का होना नेटिव की थॉट प्रोसेस में थोड़े उतार चढ़ाव को इंडिकेट करता है, थोड़ी ओवर थिंकिंग की समस्या हो सकती है, लेकिन एक लंबी मस्तिष्क रेखा का होना काफ़ी अच्छी मेमोरी और काफ़ी अच्छे लॉजिक को भी इंडिकेट करता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा को चेक करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो जीवन रेखा है यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको नजर आएगी, जिसमें आपको एक हल्की ब्रेक बनती हुई नजर आ रही होगी। इस तरह की ब्रेक का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में 50 की एज के बाद कुछ वीक हेल्थ रहने की यहाँ पर अंदेशा रहेगा। लेकिन अगर हम लाइफ लाइन की लेंथ की बात करें तो लगभग 70 से लेकर 75 के आसपास की एज रहने की संभावनाएं यहाँ पर नजर आ रही हैं, क्योंकि साथ ही साथ आपको एक और पैरेलल लाइन जो कि काफी हद तक इस गैप को फिल कर रही है नजर आएगी। जीवन रेखा के बिल्कुल अंत में आपको एक यहाँ पर फिश का चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा, एक हल्की रेखा आपको यहाँ पर नजर आएगी और कुछ इस तरह से यहाँ पर एक फिश नुमा आकृति बनती नजर आएगी। ऐसा साइन अगर किसी व्यक्ति के हाथ में बन जाए तो यह चिन्ह इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में कई बार आकस्मिक धन लाभ हो सकते हैं। यह जो एरिया रहता है इसको केतु पर्वत कहते हैं और केतु माउंट के ऊपर इस तरह का साइन बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने जीवन में कई बार अचानक धन पाएगा, शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस के जरिए या फिर इनहेरिटेंस के माध्यम से धन की प्राप्ति जीवन में होने के कई बार योग बनते हैं। ऐसे व्यक्ति को लंबी दूरी की यात्राएं करने के मौके भी मिलते हैं जिनके हाथ में ऐसा फिश का सिंबल हो। ऐसे व्यक्ति फॉरेन ट्रैवल भी जीवन में एक से अधिक बार करते हैं। इनके शुक्र पर्वत की बात की जाए तो आप देख सकते हैं यह जो माउंट है, यह वीनस का माउंट है। वीनस माउंट अगर किसी व्यक्ति का उभरा हुआ हो तो यह माउंट इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएँ मिल जाएँगी। इस माउंट के ऊपर काफ़ी सारी रेखाओं का होना नेगेटिव माना जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की बारीक आड़ी रेखाएँ और कुछ इनको क्रॉस करने वाली रेखाएँ भी आपको शुक्र पर्वत के ऊपर नज़र आ रही होंगी। वीनस माउंट के ऊपर ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने रिलेशनशिप को लेकर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। नेटिव की लव रिलेशनशिप में और मैरिड लाइफ में कुछ अड़चने आने की संभावनाएँ इस तरह की रेखाएँ इंडिकेट करती हैं। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर चंद्र पर्वत की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएँगे इनकी हथेली में जो चंद्र पर्वत का एरिया है काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। आपको थोड़ा सा क्लोजअप में दिखाना चाहूँगा। चंद्र पर्वत के ऊपर कुछ आड़ी रेखाएँ मौजूद होना नेटिव को काफ़ी ट्रैवल देती हैं। यह एरिया यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा नजर आएगा। यहीं से इनकी भाग्य रेखा शुरू होती हुई, इस तरह की भाग्य रेखा का होना, यहाँ से शुरू होकर ऊपर की तरफ चलना जीवन में काफ़ी सारी लंबी दूरी की यात्राएँ नेटिव को देता है। साथ ही साथ इस माउंट का प्रोमिनेंट होना नेटिव को ट्रैवलिंग के जरिए भी धन का लाभ देता है। लेकिन यहाँ पर कुछ आड़ी रेखाओं का मौजूद होना, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रेखाएँ कुछ नेटिव को शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल भी देंगी, लेकिन साथ ही साथ थोड़ी एंग्जाइटी और बेचैनी की समस्या भी इस तरह की रेखाओं की वजह से होना स्वाभाविक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली में कुछ अकल्ट के चिन्ह भी नजर आ रहे हैं। इनके अंगूठे के ऊपर आपको एक यव नुमा आकृति बनती हुई नजर आएगी। यह जो साइन है आप देख सकते हैं कुछ हद तक लगभग कंप्लीट होता हुआ एक यव का चिन्ह, और इस एरिया में हल्का सा बनता हुआ एक क्रॉस का साइन जो पूरी तरह से अभी कंप्लीट नहीं है। इस तरह के साइन अगर हाथ में हो तो नेटिव की रुचि ओकल्ट साइंसेस में भी देखने को मिलती है। अगर यह साइन आगे चलकर और भी प्रोमिनेंट हो जाते हैं तो ऐसा व्यक्ति ओकल्ट की नॉलेज भी गेन कर सकता है। जैसे यह पामिस्ट्री है, एस्ट्रोलॉजी, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी जैसी विद्याएं हैं, ऐसी चीज़ों को सीखने की क्षमता भी नेटिव के भीतर आपको भरपूर देखने को मिलेगी। तो ये कुछ Analysis थे इनके हैंड के बारे में मेरी तरफ से, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।